घर का बना हुआ दाल चावल, देशी घी, मेरे ख्याल से शायद इससे ज़्यादा कंफर्ट फूड और कोई होता ही नहीं होगा। Easy to make, easy to digest और हेल्दी भी। Hello foodies, welcome to Rasoi ka swaad. कैसे हैं आप सब? होप करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिएगा। चलिए बनाते हैं अपनी पहली रेसिपी जो कि है dal palak. तो उसके लिए सबसे पहले पालक ले लीजिए, उसको अच्छी तरह से धो लीजिए और फिर चॉप कर लीजिए। और इसके बाद इसको मैंने कुकर में डाल दिया है। छिलके वाली moong ki daal से हम ये दाल आज बना रहे हैं, तो उसको मैंने दो घंटे पहले ही भिगा दिया था। दाल को भिगाने के बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। सबसे पहला तो ये है कि उसका cooking प्रोसेस फास्ट हो जाता है। दूसरा ये कि उसके जो प्रोटीन डाइजेशन होता है वो बहुत अच्छा होता है और उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इजी डाइजेस्ट होने के लिए इजी हो जाता है। दो टमाटर ले लेंगे, उसको भी रफली चॉप कर लेंगे और वो भी हम इसमें डाल देंगे। छिलके वाली moong ki daal के साथ ये वाली दाल बनाइएगा तो और भी ज़्यादा अच्छा स्वाद आएगा। आप चाहें तो अरहर की दाल से भी बना सकते हैं। दाल डाल दी है। अब हम इसमें अदरक और हरा मिर्चा मैंने लिया है, क्योंकि मैं ये जो दाल है बिना लहसुन प्याज के बना रही हूँ, तो अदरक और हरे मिर्चे को अच्छी तरीके से मैंने सिल पे पिस लिया है। आप चाहें तो इसको मिक्सी में डाल सकते हैं, पिस सकते हैं या फाइनली चॉप करके भी डाल सकते हैं। आज मैंने सिल उठाई है क्योंकि मैं अपनी आंवला की जो चटनी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ वो भी मैंने आज सिल पे ही बनाई है और बहुत ही फैंटास्टिक स्वाद आया था सिल पे पिसने के बाद। जो ये अदरक हरा मिर्चा पिसा है ये भी डाल देंगे, पानी डाल देंगे। पानी डालते टाइम ध्यान रखिएगा, थोड़ा कम ही रखिएगा क्योंकि पालक जो है वो अपना पानी छोड़ता है तो फिर वो बहुत ज़्यादा पतली दाल हो जाएगी जो कि अच्छी नहीं लगेगी। दाल डा पानी डालने के बाद इसमें डाल दीजिए स्वाद के हिसाब से नमक और थोड़े से यानी आधा चम्मच धनिया पाउडर और बिल्कुल थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच के करीब गरम मसाला डाल देंगे और इसके बाद सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और प्रेशर कुक कर देंगे। दाल मेरी भीगी हुई थी तो cooking प्रोसेस कम हो गया। आ, दो सीटी में ही मेरी दाल बिल्कुल अच्छी तरीके से तैयार हो गई थी। अगर आपने नहीं भी भिंगाई है तो भी तीन सीटी में हो जाएगी क्योंकि moong ki daal है, बहुत जल्दी पक जाती है। चलिए अब हम अपनी चटनी तैयार कर लेते हैं। तो चटनी के लिए मैंने ले लिया है दो आंवला, चार हरी मिर्च, एक अदरक का टुकड़ा, थोड़ी सी धनिया की पत्ती, एक चम्मच जीरा और थोड़ा सा स्वाद के हिसाब से नमक। ये सारी चीज़ों को मैं सिल पे अच्छी तरीके से पिस लूँगी। आप यही सारी चीज़ें मिक्सी में भी डाल करके पिस सकते हैं, बट यकीन मानिए एक बार चटनी सिल पे पिस करके देखिएगा, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। तो फ्रेंड्स, आप लोग कई दिनों से देख रहे होंगे कि मैं बिना लहसुन प्याज की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, तो यकीन मानिए मेरा एक हफ्ते मेरे कहने पर आप ये प्रोसेस ट्राई करके देखिए, बिना लहसुन प्याज का खाना खा करके देखिए, आपको अपनी बॉडी में बहुत सारे ड्रास्टिक चेंज दिखाई देंगे। बॉडी जो है बहुत लाइट आपको लगेगी, बहुत ज़्यादा लेथार्जिक, जो लहसुन प्याज खाने के बाद हमें बहुत हैवीनेस लगती है और लेथार्जिक फील होता है, लेज़ी फील होता है, नींद बहुत आती है, ऐसा सब काम बिना लहसुन प्याज खाना वाला खाना जो है वो खाने के बाद नहीं आएगा। आपकी बॉडी में एनर्जी ज़्यादा होगी, आप बहुत मतलब आपको इजी और लाइट फील होगा। तो मेरे कहने पे एक बार बिना लहसुन प्याज के खाना बना करके देखिए, एक हफ्ते खा करके देखिए, बना करके देखिए और रेसिपी की चिंता बिल्कुल मत करिए। मेरे चैनल पे लगातार आपको फैंसी से लगाए, मतलब कि आपको पार्टी वाली भी रेसिपीज़ मिल जाएगी बिना लहसुन प्याज के और डेली खाने वाली भी रेसिपीज़ मिल जाएगी। मैं लगातार शेयर कर रही हूँ, तो पूरी रेसिपी देखिए। और अगर आप नहीं तो आपके घर में अगर कोई आने वाला हो तो उनके लिए ये बनाइए या अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए जो कि लहसुन प्याज नहीं खाते हैं। तो चलिए देखिए हमारी दाल बन करके तैयार हो गई है, चटनी तैयार हो गई है। दाल में हम तड़का लगा लेते हैं। तो तड़के के लिए मैंने ले लिया है देसी घी। अगर आप घी थोड़ा सा अवॉइड करते हैं तो इस तड़के को सरसों के तेल में भी बना सकते हैं और फिर ऊपर से थोड़ी सी थोड़ा सा देसी घी डाल लीजिए। घी गर्म हो गया है, इसमें हम जीरा, हींग और लाल मिर्च को ऐसे ही रफली चॉप कर लिया है, वो डाल दिया है। चिटकने लग जाए गैस को बंद कर दीजिए और थोड़ा सा ठंडा हो जाए घी तब इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाल दीजिए। टोटली ऑप्शनल है, बस थोड़ा सा कलर अच्छा हो जाता है, स्वाद में कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता है इससे। बस मेन है तड़के में जीरा, हींग और लाल मिर्च, वो ज़रूर डाल दीजिएगा। अगर आप ये डेकी मिर्च डाल रहे हैं तो ध्यान रखिएगा कि घी बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, नहीं तो ये मिर्च जल जाएगी और आपकी दाल का स्वाद बिगड़ जाएगा। तड़के को दाल में डाल करके इसके बाद इसको दो मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दीजिएगा ढक करके, जिससे कि अच्छी तरीके से तड़के की जो खुशबू है और उसका जो एसेंस सारी चीज़ें हैं वो सब दाल में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं। इसको मैंने स्टीम राइस के साथ सर्व किया है जो कि डिवाइन कॉम्बिनेशन है, तो आप भी इसी के साथ सर्व करिए। तो बस चावल को मैंने स्टीम कर लिया है, मतलब कि एक बार मैंने इसको भगोने में पानी निकाल करके जो बनाया जाता है वैसे किया है, स्टीम राइस है। आप कुकर में भी राइस बना करके ले सकते हैं। दाल के साथ सर्व करिए, थोड़ी सी आलू गोभी की सब्जी सर्व किए, आप कोई भी सूखी सब्जी के साथ सर्व करिए या बिना सब्जी से भी सर्व करिए, ये वैसे भी बहुत टेस्टी लगता है। और उसके साथ आंवले की चटनी है जिसके हेल्थ बेनिफिट्स तो अनगिनत हैं, क्योंकि आंवले के अगर बेनिफिट्स बताने लग जाऊंगी तो शायद ये एक वीडियो कम पड़ जाएगी। तो बस गरम-गरम ये खाना सर्व करिए, जिसको भी सर्व करिएगा ना वो जान ही नहीं पाएगा कि इसमें इस दाल को आपने लहसुन वगैरह बिना लहसुन प्याज के बनाया है। और जो भी मैं रेसिपीज़ आजकल आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ना बिना लहसुन प्याज के, अगर आपने एक बार भी ट्राई किया ना तो आप लहसुन प्याज खाना ही भूल जाएंगे, वो इतनी टेस्टी और इतनी अच्छी लग रही हैं। तो फ्रेंड्स मेरे कहने पर एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और बाकी भी मेरी जो रेसिपीज़ है ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो आप होप करती हूँ कि आज की ये रेसिपी आपको अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। फिर मिलती हूँ ऐसी ही हेल्दी, इजी, टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.